Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, जैसा कि आप लोगों को पता है कि IGNOU का 37 Convocation 20 फरवरी को IGNOU के हेडक्वार्टर में और 39 सिलेक्टेड IGNOU के Regional Centre पे कंडक्ट करवाया जाने वाला है। एंड इस बार जो 37 Convocation के Chief Guest होंगे वो होंगे हिंदुस्तान के वाइस प्रेसिडेंट श्री जगदीप धनखड़ जी। साथ ही साथ जो 39 सिलेक्टेड IGNOU के Regional Centre हैं जहां पे साइमल्टेनियसली Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा, वहां पे भी Regional Centre के द्वारा इंडिविजुअली Chief Guest अपॉइंट किए गए हैं। हर एक Regional Centre में अलग अलग Chief Guest होंगे एंड जो हेडक्वार्टर में जो Convocation होगा वहां के Chief Guest होंगे जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैं श्री जगदीप धनखड़ जी वो, ठीक है। एंड उनके हाथों ही जो भी गोल्ड मेडलिस्ट है उनको गोल्ड मेडल दिया जाएगा एंड डिग्री दी जाएगी। नाउ अब क्योंकि आज 18 फरवरी हो गया, जस्ट एक दिन के बाद से 20 फरवरी को Convocation कंडक्ट करवाया जाने वाला है, तो जितने भी 39 सिलेक्टेड IGNOU के Regional Centre हैं जहां पे Convocation होने वाला है वहां से नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो गया है एंड Invitation Letter भी अब स्टूडेंट के पास पहुंचना स्टार्ट हो गया है। Venue के बारे में भी जानकारी दे दिया गया है कि कहां पे 37 Convocation होगा एंड आपको कैसे जाना होगा। तो इसी को लेकर डिफरेंट Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड Convocation के रिलेटेड किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग मुझे कभी भी कॉल करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए कैसे कॉल करना है ऊपर कार्ड में दिया वीडियो का लिंक चेक करें, उससे आपको समझ में आ जाएगा। नाउ सबसे पहला जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है वो है बेंगलोर Regional Centre की तरफ से। बेंगलोर Regional Centre में डायरेक्टली यूट्यूब का आपको लिंक दे दिया गया है और बता दिया गया है कि इस लिंक से आप लोग Convocation को लाइव देख सकते हो और Invitation Letter भी आप लोग के स्क्रीन के सामने नजर आ रहा होगा। जो बेंगलोर Regional Centre है वहां पे जो Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा उसका एड्रेस दे दिया गया है, sir Puttanna Chetty town hall, Bangalore 56002, ठीक है ना। और वहां के जो Chief Guest होंगे वो होंगे प्रोफेसर लिंगा राजा गांधी, ठीक है। तो ये होंगे Chief Guest Bangalore Regional Centre में एंड यहाँ पे Venue का नाम और एड्रेस दे दिया गया है। वहाँ पे जो भी स्टूडेंट बेंगलोर Regional Centre से बिलोंग करते हैं एंड Convocation अटेंड करने के लिए उन्होंने हामी भरा था तो वो लोग इस एड्रेस पे रिपोर्ट कर देंगे सुबह साढ़े आठ बजे, ठीक है। सात से साढ़े आठ बजे तक रिपोर्ट कर लेंगे क्योंकि आपको Convocation में स्कार्फ भी दिया जाता है, उसके लिए पहले से रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से भुवनेश्वर Regional Centre ने भी 37 Convocation के लिए Venue और Chief Guest का अनाउंसमेंट कर दिया है। डेट तो आप लोगों को पता ही है, सुबह आप लोग को रिपोर्ट करना है एंड जल्दी रिपोर्ट करना, ठीक है। कुछ Regional Centre ने बोला है साढ़े सात से साढ़े आठ बजे तक रिपोर्ट करना, कुछ Regional Centre ने नौ से साढ़े नौ बजे तक का टाइम दिया हुआ है। तो आप लोग जितना जल्दी हो सके उस टाइम पे रिपोर्ट कर देना। अब मेरे हिसाब से साढ़े सात से नौ के बीच में आप लोग रिपोर्ट कर देना, जो भी Convocation जहां पे भी हेल्ड होने वाला है वहां पे, चाहे आप जिस भी Regional Centre से बिलोंग करते हैं। तो भुवनेश्वर Regional Centre ने जो Venue डिसाइड किया है वो है MKCA Auditorium Utkal University Bhubaneswar. And जो Chief Guest होंगी वो होंगी प्रोफेसर अपराजिती अपराजिता चौधरी, जो कि वाइस चांसलर है रामादेवी वुमेन्स के, ठीक है। उसके बाद से जो नेक्स्ट नोटिफिकेशन रिलीज किया गया वो कोचिन Regional Centre की तरफ से रिलीज किया गया है। एंड वहां पे उन्होंने लिस्ट ऑफ स्टूडेंट जो भी 37 Convocation को अटेंड करने के लिए एलिजिबल हैं उनका नाम दे दिया है। Venue आप लोग को बता दिया गया है Kochi Municipal Corporation Town Hall, Ernakulam North, Banerjee Road, Ernakulam, ठीक है। Reporting Time है साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक, नौ बजे तक, ठीक है ना। क्योंकि पहले इसलिए इन्विटेशन दिया जाता है क्योंकि जब 37 Convocation होता है या IGNOU में जब भी Convocation कंडक्ट करवाया जाता है तो आपको एक स्कार्फ दिया जाता है। ये जो आप स्कार्फ देख पा रहे होगे अपने स्क्रीन के ऊपर, जो भी स्टूडेंट को डिग्री दी जाती है ना, तो पहले उनको एक स्कार्फ दिया जाता है, वो स्कार्फ पहनते हैं, ठीक है। तो उसके लिए एक सिक्योरिटी डिपॉजिट लगता है ढाई सौ रुपया का। इस तरीके का स्कार्फ रहता है जो अलग अलग Regional Centre की तरफ से दिया जाता है, उसके लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको ढाई सौ रुपया देना पड़ता है। एंड वो रिफंडेबल होता है, क्योंकि अगर रिफंडेबल आई मीन वो चार्ज नहीं करेंगे ना तो क्या होता है कि ये स्कार्फ लेके भाग जाते हैं स्टूडेंट, तो इसलिए पहले चार्ज ले लिया जाता है एंड उसके बाद ये स्कार्फ दिया जाता है। फिर आप ये पैसा रिटर्न करोगे तो फिर आपको आई मीन जब ये स्कार्फ रिटर्न करोगे तो आपको पैसा रिफंड मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आपको इसलिए पहले बुलाया जाता है। तो जितने भी Cochin Regional Centre के स्टूडेंट हैं वो इस लिस्ट में अपना नाम देख लेंगे और आप अटेंड कर लेना जो भी Venue आप लोग को मैंने बताया। उसके बाद से देहरादून Regional Centre की तरफ से भी आई मीन 37 Convocation के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एंड यहाँ पे आपको एक गूगल फॉर्म दिया गया है जिसे आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है। जो Venue है वो है एमपी हॉल, राजीव गांधी नव विद्यालय, तपोवन, रायपुर रोड, देहरादून, ठीक है। एंड जो Reporting Time है वो है सुबह नौ बजे से ना। उनके तरफ से जो गूगल फॉर्म रिलीज किया गया वो बहुत इंपॉर्टेंट है एंड बहुत अच्छा कदम है उनके तरफ से, क्योंकि जब आप लोग 37 Convocation के लिए रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन में आपसे पूछा जाता है कि आप Convocation अटेंड करना चाहते हो या नहीं। अब बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ये होता है कि वो उस, उस वक्त फिल कर देते हैं कि हम अटेंड करना चाहते हैं, लेकिन किसी भी कारणवश वो अटेंड नहीं कर पाते, तो उसके लिए ही ये गूगल फॉर्म रिलीज किया गया है। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट आई मीन Convocation के लिए पहले बोल देते हैं कि नहीं हम अटेंड नहीं करना चाहते, लेकिन बाद में उनका मन है कि हम Convocation अटेंड करना चाहते हैं, तो उन सब के लिए ये गूगल फॉर्म रिलीज किया गया ताकि आप अपना कंसेंट जाहिर कर सको कि आप अटेंड कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ठीक है, ताकि रिक्वायर्ड नंबर ऑफ स्टूडेंट का वहां पे जगह रह पाए, कितने स्टूडेंट अटेंड करने वाले हैं। अगर अटेंड नहीं करने वाले कुछ स्टूडेंट और उन्होंने पहले से बोला था कि अटेंड करेंगे तो उनका एक जगह खाली हो गया, तो वहां पे अदर स्टूडेंट को एकोमोडेट किया जा सकता है, ठीक है। इसलिए ये गूगल फॉर्म दिया गया है, तो आप इस गूगल फॉर्म को फिल कर देना, सबमिट कर देना, ताकि पता चल जाए देहरादून Regional Centre को कि आप अटेंड करने वाले हो या नहीं करने वाले हो, ठीक है। एंड देहरादून Regional Centre में जो Chief Guest होंगे वो होंगे श्री आनंद वर्धन, जो कि आईएएस हैं and honourable additional chief secretary है गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड में, ठीक है ना। तो ये होंगे आपके Chief Guest, तो आप लोग अटेंड कर सकते हो Convocation को। और जो Chief Guest होंगे उनके हाथों आपको डिग्री दिया जाता है। एंड Regional Centre में आपको गोल्ड मेडल तो नहीं दिया जाता है, वो हेडक्वार्टर में जो Convocation होगा जहाँ पे vice president of India address करेंगे वहीं पे आपको जो गोल्ड मेडल है वो दिया जाएगा एंड डिग्री दिया जाएगा। उसके बाद से देवघर Regional Centre ने भी नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। बस उन्होंने आपको बस आई मीन जो Dress Code है वो बताया हुआ है और बाकी अदर डिटेल तो नहीं दिया हुआ है। हो सके तो ईमेल के द्वारा स्टूडेंट के पास पहुंचेगा। बस आपको बताया गया है कि जो आपका Dress Code है वो क्या होगा। तो Dress Code आप लोग को पता ही होगा male student and female student के लिए। मेल स्टूडेंट के लिए बस फॉर्मल ड्रेस पहन के जाना है, बस जीन्स टी शर्ट और ये सब पहन के मत चले जाना। फॉर्मल शर्ट पैंट पहन के जाना एंड कलरफुल मत पहनना, नॉर्मल थोड़ा सा जो आई मीन सोफिस्टिकेटेड लगता है वही पहन के जाना। फीमेल स्टूडेंट के लिए वही जीन्स टॉप ये सब नहीं पहनना है आपको, आपको सिंपल या तो साड़ी पहनना है या तो सलवार कुर्ता पहनना है, ठीक है ना। तो ये होगा Dress Code एंड उसके बाद से टाइम पे रिपोर्टिंग कर देना है। और अगर आप अटेंड नहीं कर पाते हो या करते भी हो तो आपको डिजिटल डिग्री तो डिजी लॉकर से मिल जाएगा उसी दिन। एंड उसके बारे में मैंने पहले भी आप लोगों को बताया हुआ था। Gangtok Regional Centre की तरफ से भी जो जो स्टूडेंट एलिजिबल हैं 37 Convocation के लिए उनका लिस्ट जारी कर दिया गया है। तो Gangtok Regional Centre के स्टूडेंट इस लिस्ट में अपना नाम देख लेंगे एंड अगर उनका नाम है तो आप लोग Convocation को अटेंड कर सकते हो। उसके बाद से Gangtok sorry Guwahati Regional Centre की तरफ से भी Convocation का Venue बता दिया गया है एंड Chief Guest हैं जो उनका भी नाम अनाउंस कर दिया गया है। जो Chief Guest होंगे वो होंगे प्रोफेसर रमेश चंद्रा डेका, जो कि ऑनरेबल वाइस चांसलर है कॉटन यूनिवर्सिटी असम के, ठीक है। एंड uh, जो Venue आप लोग को बताया गया है वो है P W D convention and training centre, secretariat road, Dispur, Basistpur, Guwahati, Assam, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग रिपोर्ट कर सकते हैं जो भी गुवाहाटी Regional Centre के स्टूडेंट हैं तो, ठीक है। तो उनका तरफ से भी अनाउंसमेंट कर दिया गया है। जयपुर Regional Centre की तरफ से भी Invitation Letter जारी कर दिया गया है। जो 37 Convocation होगा आ, उसका Venue आप लोग को बता दिया गया है B S Mehta auditorium and जो Chief Guest होंगे वो होंगे प्रोफेसर अल्पना कटेजा, जो कि ऑनरेबल वाइस चांसलर है यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान जयपुर की। तो जितने भी स्टूडेंट जयपुर Regional Centre से बिलोंग करते हैं वो इस एड्रेस पे यहाँ पे बोला गया साढ़े नौ बजे तक रिपोर्टिंग करने के लिए, तो आप लोग टाइम पे रिपोर्टिंग कर देना। जो डॉक्यूमेंट है उसमें बस Invitation Letter है उसको डाउनलोड करना होगा एंड IGNOU का I card, government ID proof, इसी को लेके जा सकते हो एंड बाकी अदर चीज़ें आप लोग को लेके जाने की जरूरत नहीं है। उसके साथ साथ में जोधपुर Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। आपका जो Convocation होगा वो होगा आ, महिला पीजी महाविद्यालय एंड जो Chief Guest होंगे वो होंगे प्रोफेसर शांतनु चौधरी, जो कि डायरेक्टर हैं Indian Institute of Technology Jodhpur, यानी कि आईआईटी जोधपुर के जो डायरेक्टर हैं वो होंगे Chief Guest Jodhpur Regional Centre के अंडर में, ओके। उसके बाद से जोरहाट Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। आई मीन नोटिफिकेशन उन्होंने पहले वाला ही रिलीज किया था जो कि IGNOU ने रिलीज किया था। uh, ये जो नोटिफिकेशन है वो उन्होंने भी बताया नहीं है Venue, हो सके तो रात तक बता दिया जाएगा। करनाल Regional Centre की तरफ से बता दिया गया है बीस फरवरी को होगा Convocation। जो Venue है वो है IGNOU Regional Centre, plot number five, sector twelve, part two, Karnal. The program will start from nine thirty and जो Chief Guest होंगे doctor M L Chhabra, director ICAR sugar cane breeding institute Karnal, ठीक है। तो ये होंगे Chief Guest एंड Venue आप लोग को बता दिया गया है। Dress Code मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है एंड कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि आपको IGNOU का I card लेके आना पड़ेगा। और अच्छा, यहाँ पे ग्रेड कार्ड का कॉपी भी बोला गया है, ग्रेड कार्ड का कॉपी भी अटैच कर सकते हो, आई मीन साथ में लेके जा सकते हो। हालांकि सब जगह पे ये नहीं बोला गया। IGNOU का I card, grade card का कॉपी एंड जो Invitation Letter है वो लेके जा सकते हो। और टू फिफ्टी रुपीज़ जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पहले आपको देना पड़ेगा स्कार्फ के लिए, उसके बाद से वो रिफंड कर दिया जाएगा। तो Reporting Time है एट फोर्टी फाइव ट्वेंटी फरवरी को और एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, नाउ करनाल के बाद कोलकाता Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ऑडिटोरियम हर साल यहीं पे होता है, बीस फरवरी को। Netaji Subhash Chandra Bose auditorium, National Institute of Technical Teacher Training and Research, Kolkata, sector three Salt Lake. ठीक है, यहाँ पे आपको रिपोर्टिंग करना है बीस फरवरी को। एंड जो Chief Guest होंगे, Chief Guest का नाम तो अभी यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, बट बाद में अनाउंस कर दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे भी Dress Code आपको बताया गया जो मैंने आप लोग को बताया, और साथ में टू फिफ्टी रुपीज़ लेके जाना पड़ेगा स्कार्फ के लिए, जो कि रिफंडेबल होगा। एंड एट ए एम से ये सारा चीज़ स्टार्ट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन और कलेक्शन ऑफ स्कार्फ। ठीक है, only the learner allowed to be inside the auditorium. ये आप लोग को मैंने बहुत बार वीडियो में बताया हुआ है कि सिर्फ लर्नर ही जा सकते हैं, उनके पेरेंट्स फ्रेंड्स नहीं जा सकते। कोई भी बैग, ब्रीफ केस या कैमरा, वेपन, ये सारा चीज़ आप नहीं लेके जा सकते हो। और मोबाइल को आपको स्विच ऑफ मोड में रखना पड़ेगा। एंड uh, वहाँ पे आपको एक एल्यूमिनी फॉर्म भी दिया जाएगा जिसको आप फिलअप करके सबमिट कर सकते हो। गेस्ट आर नॉट अलाउड। ठीक है ना, तो जितने भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं उनका नाम दे दिया गया है थर्टी सेवन Convocation के लिए। एंड uh, जो भी कोलकाता Regional Centre से बिलोंग करते हैं उनका नाम यहाँ पे दे दिया गया है। ज़्यादातर मास्टर डिग्री के स्टूडेंट को ही उन्होंने बुलाया हुआ है, तो आप लोग इसमें अपना नाम चेक कर लेना, उसके बाद अटेंड कर लेना। देखो इसमें आई मीन निराश होने की जरूरत नहीं है, हर बार IGNOU की तरफ से जो भी Regional Centre है उनको पूरा दे दिया जाता है कि आपका मर्जी है, आप किसको बुलाना चाहते हैं नहीं बुलाना चाहते हैं। ज़्यादातर वो लोग बैचलर डिग्री को नहीं बुलाते, मास्टर डिग्री के स्टूडेंट को ही बुलाते हैं। ठीक है ना, तो पिछला बार मैंने देखा था बी सी ए और बाकी अदर को बुलाया गया था, इस बार बैचलर डिग्री के कोई भी प्रोग्राम के स्टूडेंट को नहीं बुलाया गया, सिर्फ मास्टर डिग्री के ही प्रोग्राम को बुलाया गया। तो इसमें नाम अपना चेक कर लेना एंड डिग्री को कलेक्ट कर लेना। तो कोलकाता Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया, प्लस पानाजी Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है बीस फरवरी को। एबोलियम hall, international centre of Goa, वहाँ पे होगा आपका Convocation. Doctor E was road, अच्छा ये तो एड्रेस ही है। एंड यहाँ पे जो Chief Guest होंगे वो होंगे डॉक्टर प्रमोद सावंत, जो कि honourable chief minister of Goa है। Wow, that is great. Goa में जो भी I mean Panaji Regional Centre के अंडर में जो Convocation कंडक्ट करवाया जाएगा वहाँ पे Chief Guest होंगे uh, गोवा के चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, वो होंगे Chief Guest एंड उनके हाथों आपको डिग्री मिलेगा। तो जितने भी student Goa regional sorry Panaji Regional Centre से बिलोंग करते हैं वो लोग अटेंड कर सकते हैं। Venue आप लोग बता दिया गया कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं उनका भी नाम दे दिया गया है। तो इसमें अपना नाम चेक कर लेना, बहुत कम ही स्टूडेंट का नाम दिया गया है, एक सौ बहत्तर स्टूडेंट का, लेकिन वो भी अटेंड कर ले तो बेहतर होगा और आप लोग टाइम पे अटेंड कर लेना। और लास्ट में पटना Regional Centre की तरफ से भी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। प्रेम चंद रंगशाला, राजेंद्र नगर, पटना, ये आपका Venue. डेट है बीस फरवरी, सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े आठ बजे तक अटेंड करना है, आई मीन रिपोर्ट करना है। एंड जो Chief Guest होंगे वो होंगे professor K C Sinha, vice chancellor, Nalanda open university.
बाकी अदर जो डिटेल है वो मैंने ऑलरेडी आप लोग को बताया हुआ था, यानी कि जो Dress Code होगा वो क्या होगा एंड डॉक्यूमेंट क्या क्या आप लोग को लेके जाना है वो मैंने पहले भी आप लोग को बताया। वही चीज़ आप लोग को फॉलो करना होगा। तो जितने भी स्टूडेंट पटना Regional Centre से बिलोंग करते हैं, अगर वो Convocation अटेंड करना चाहते हैं, आई मीन उन्होंने कंसेंट दिया था जब फॉर्म फिलअप कर रहे थे तब कि हमको अटेंड करना है, तो आप लोग साढ़े सात बजे से साढ़े आठ बजे तक इस एड्रेस पे अटेंड कर सकते हो। और अगर आपने आई मीन उस वक्त कंसेंट में डाला था कि आप अटेंड करना नहीं चाहते हो, तो आप लोग आरसी पटना को मेल कर सकते हो, अगर वो अलाउ करेंगे तो आप लोग जा सकते हो। तो आप लोग को सभी Regional Centre के बारे में पता चल गया। देखो टोटल 39 Regional Centre हैं जहाँ पे, जहाँ से बहुत आई मीन सभी Regional Centre ने तो नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं किया, उसमें से गिने चुने 10-15 ने नोटिफिकेशन रिलीज़ किया, बाकी ने अभी नहीं किया हुआ। जैसे विशाखापट्टनम ने नहीं किया, वाराणसी ने नहीं किया, भटकरा ने नहीं किया, त्रिवेंद्रम ने नहीं किया, श्रीनगर ने नहीं किया, शिमला ने नहीं किया, शिलोंग ने नहीं किया, सहरसा ने नहीं किया, रांची ने नहीं किया, उसके अलावा नोएडा ने नहीं किया है अभी, कोहिमा ने नहीं किया है, खन्ना ने नहीं किया। तो बहुत सारे Regional Centre हैं जिन्होंने अभी नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं किया है। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि डायरेक्टली उनके जो भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं उनके मेल पे ही चला जाता है Invitation Letter और आप लोग को बता दिया जाता है। तो अगर नोटिफिकेशन नहीं आया तो ऐसा इशू की बात नहीं है, मेल चेक करना, मेल में आ जाएगा और उसके बाद से फिर आप Convocation अटेंड कर सकते हो। और अगर नहीं भी कर पाओ तो कोई इशू की बात नहीं है, आपके घर पे बाई पोस्ट आपका डिग्री भेज दिया जाएगा अगर आप अटेंड नहीं भी कर पाओ तो। लेकिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आप लोग 37 Convocation को देख सकते हो। मैं भी आपको अपने चैनल पे सारा चीज़ बताऊंगा, तो आप लोग चैनल के साथ बने रहिएगा। तो ये सब इस वीडियो में 37 Convocation में जो ओरिजिनल डिग्री दिया जाने वाला है इतने सारे स्टूडेंट को, और जो Convocation कंडक्ट करवाया जाने वाला है 20 फरवरी को, उसमें कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल हैं एंड कौन कौन से Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, Venue के बारे में डिटेल बताया गया है, उन सब के बारे में मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। So thank you so much for watching this video. Have a nice day. Thank you so much.